नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं दोस्तों मेरा टॉपिक है टेंथ हाउस। टेंथ हाउस मैंने बताया था टेंथ हाउस क्या होता है और टेंथ हाउस में आपको नौकरी के संबंध में क्या-क्या प्रॉब्लम हो रही है। टेंथ हाउस, जी हाँ दोस्तों, टेंथ हाउस जो होता है वो नौकरी का होता है और भी कई क्षेत्र आते हैं टेंथ हाउस से देखा जाता है आप लोगों को। जैसे कि टेंथ हाउस में आपका फादर्स और आपके कर्म यानी कि डीड्स देखे जाते हैं। डीड्स देखने के लिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमारे कर्म कैसा है, इस कर्म घर का कारक ग्रह कौन सा है। इसका है कारक ग्रह शनि ग्रह। ठीक है दोस्तों, <clears throat> इसका कारक ग्रह शनि ग्रह है। टेंथ हाउस, टेंथ हाउस को जानने के लिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि टेंथ हाउस में बेसिकली ये क्वेश्चन आता है कि आजकल लोग परेशान होते हैं कि सेटलमेंट नहीं हो रहा है हमारा, टेंथ हाउस में नौकरी नहीं मिल रही है, जॉब नहीं मिल रही है, क्यों ऐसा बार बार हो रहा है, मिलती है छूट जाती है, फिर प्रॉब्लम आ जाती है, तो ये कैसा था। देखिए दोस्तों, सबसे पहले नौकरी करने के लिए आपको टेंथ हाउस देखना पड़ता है कि नौकरी कैसी है, कहाँ क्या होगी, कैसे होगी। तो टेंथ हाउस देखते हैं तो टेंथ हाउस का पहला कारक ग्रह देखो आप लोग कि कारक ग्रह कौन सा है। कारक ग्रह है शनि ग्रह। ठीक है, अब मैंने आपको कुछ वीडियो में पहले बताया था कि किस राशि में शनि उच्च होता है और किस राशि में अब शनि इस राशि में उच्च का होता है। ये मैंने ये दो कॉलम बना दे रहा हूँ, उच्च का और दूसरा होता है नीच का। ठीक है, शनि आपका पहला होगा तुला राशि में उच्च का होगा, दूसरा इसकी दो राशियां होती हैं मकर और कुंभ। ठीक है, और नीच का ये होगा मेष राशि का शनि नीच हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप लोगों का इसका कारक ग्रह पहले देखिए। कारक ग्रह पहले आप शनि को देखिए, शनि कहाँ बैठा है। शनि अगर यहाँ पे एक नंबर है, शनि के आगे एक नंबर लिखा है आपकी कुंडली में, यानी कि शनि नीच हो गया, यानी कि आप नौकरी करोगे छूट जाएगी, फिर करोगे फिर छूटेगी, सेटलमेंट नहीं होगी, आप किसी के अंदर नहीं आ पाओगे। अगर इन राशि में है तुला मकर कुंभ में या किसी फ्रेंड की राशि में, मित्र राशि भी लिख दे रहा हूँ मैं, मित्र राशि कौन कौन सी होती है, मित्र राशि इसकी हो गई, गुरु की राशि हो गई, दो राशि होती है धनु और धनु और नौ और क्या कहते हैं मीन राशि, और तीसरी होती है मिथुन राशि, और चौथी होती है मिथुन और कन्या राशि। और फिर पांचवी होती है शुक्र की राशि होती है वृषभ राशि। ठीक है, और छठी राशि होती है और कन्या सिंह। बस छह राशि आप देखिए, पाँच राशि में मित्र में होती है, इसमें इसमें इसका होता है। तो हम लोग ये देख लेते हैं कि हमारा टेंथ हाउस सही है कि गड़बड़ है। तो बस इन अगर मित्र राशि में है तो ठीक है, उच्च में है तो बेटर है, और शनि नीच का हो गया तो बहुत ज़्यादा वर्स्ट हो जाएगा आपके लिए, प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आएगी। फिर देखते हैं टेंथ हाउस में कौन सी राशि पड़ती है। टेंथ हाउस में राशि ज़रूर देखेंगे, टेंथ हाउस में कौन सी राशि पड़ते हैं। पहले तो हमने देखा क्या, कारक ग्रह, कारक ग्रह देख लिया, कारक ग्रह शनि की कंडीशन देख ली। अब इसमें टेंथ हाउस में कौन सी राशि पड़ती है। मान लीजिए टेंथ हाउस में एक नंबर यहाँ पे लिख के आता है, ठीक है। जैसे अगर यहाँ पे मान लेते हैं कि एक नंबर लिखता है, एक नंबर अगर लिख गया तो इसका मालिक कौन हो गया, मतलब आपके मतलब कर्म का मालिक हो गया मंगल, ठीक है, मंगल ग्रह। तो आ, फिर आप देखते हैं कि मंगल उच्च का है कि नीच का है। हमने बता दिया है कि मंगल को आप लोग अपने कुंडली में देख लें कि ये उच्च का है कि नीच का है। नीच का होगा तो प्रॉब्लम आएगी, उच्च का है तो बेटर रहेगा, तो आपको जॉब ज़रूर मिल जाएगी, सरकारी करेंगे तो मिल जाएगी। दो तीन ग्रह आपको सरकारी जाते हैं, जैसे एक पहला सूर्य हो गया, सबसे पहले सूर्य, दूसरा चंद्रमा, तीसरा मंगल, चौथा जुपिटर। इनका कॉम्बिनेशन आपस में कहीं कहीं बनेगा तो आपको गवर्नमेंट जॉब मिले ही मिलेगी। और शनि गवर्नमेंट्स का सेवक कहलाता है, यानी कि आप सेवा भाव से नौकरी पूरी कर जाओगे। तो दोस्तों आप लोग ज़रूर देखिए। और इसमें जो भी प्लेनेट, जैसे शनि के शत्रु प्लेनेट मैंने बता दिए थे, सबके में फ्रेंड और एनिमी प्लेनेट भी होते हैं। जैसे यहाँ पे, जैसे यहाँ मंगल बैठा है, है, अगर उच्च का बैठा तो बेटर है। ऑफिस का शनि से कंजक्शन कैसा है, अगर शनि से कंजक्शन अच्छा है तो ठीक है, नहीं तो बैड है तो प्रॉब्लम है। और अगर फ्रेंडली शनि के फ्रेंड बैठे हैं तो आपको जॉब जो मिलेगी बहुत अच्छी मिलेगी और आपको बहुत जल्दी मिल जाएगी। तो दोस्तों तो इस तरह से, से आप अपनों पहचान सकते हो कि आपका टेंथ हाउस कैसा है क्या है। और रहा कि जैसे कि आपको टेंथ हाउस में आप सोचते हैं कि नौकरी आप किस क्षेत्र में कहाँ क्या करोगे, तो सबसे पहले इस वाले भाग को देखा करो। ये ग्यारहवां नंबर, यानी कि यहाँ से ग्यारहवां दूसरा घर हुआ, टेंथ हाउस से दूसरा घर, इसे कहते हैं विश का हाउस, या आपकी इच्छा पूर्ति। इसका संबंध ये का जो नंबर पड़ा, जैसे यहाँ पे ग्यारह नंबर पड़ा तो ग्यारह का मालिक शनि होता है। अगर शनि आपके बेटर कंडीशन में तो आपकी इच्छा और आपकी जो नौकरी जहाँ पे आप चाहोगे उस क्षेत्र में आपको मिल जाएगी। तो ये हाउस ज़रूर देख के चल करिए, क्योंकि यहाँ दसवें घर से दूसरा पड़ता है, तो ज़रूर इसको आपस में मैच कर लिया करिए, देख लिया करिए कि आपको क्या हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा मेरा आज का टॉपिक टेंथ हाउस की महिमा, टेंथ हाउस के बारे में जानिए। दोस्तों आपको अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों बहुत ही जल्दी अगर मैं सोच रहा हूँ कि बहुत सारी मेलें आ रही हैं, और अगर दोस्तों आप, मैं सोच रहा हूँ कि मैं आज से एक नया प्रोग्राम चालू करूँ, अगर आपने कमेंट ज़रूर कर दीजिए इस प्रोग्राम में कि आप लोग अपनी जैसे कोई प्रॉब्लम है, आपकी दिक्कत है, कुंडली आ रही है तो आपको अपनी डेट ऑफ़ बर्थ और टाइम ऑफ़ बर्थ, प्लेस और टाइमिंग नंबर मेरे मेल आईडी पे सेंड कर दीजिए। मेरी मेल आईडी है Nitin five four nine at the rate Gmail dot com. तो मैं आपकी जो कुंडली होगी उस पर मैं वीडियो बना के सबकी चर्चा कर दूंगा डे बाय डे। हर वीडियो बना बना के मैं जितनी कुंडलियाँ मेरे पास आती रहेंगी मैं उसकी चर्चा कर दूंगा, बता दूंगा कुंडली इसमें भी। अगर आपको इस तरह का प्रोसेस सही है तो ठीक है, नहीं वीडियो के थ्रू समझना चाहते हैं तो ज़्यादा समझ ठीक है, नहीं तो फिर आप मुझे मेल कर दीजिए, मैं मेल के थ्रू आपको बता दूंगा। और कुछ दिनों बाद मैं अपना फ़ोन नंबर भी डाल दूंगा आपके, तो आप मुझे फ़ोन करके पूछ सकते हो। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों। प्लीज़ हेल्प चैनल को सब्सक्राइब करिए। देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, सब्सक्राइब ज़रूर करिए दोस्तों।